तो सबसे पहले जानेंगे कि swing trading क्या होती है। आप कोई भी स्टॉक एक दिन से ज़्यादा अगर होल्ड करते हो तो वो आपके लिए swing trading का ट्रेड बन जाता है। मतलब आप उस स्टॉक की डिलीवरी लेते हो और मैक्सिमम एक वीक के लिए या फिर एक महीने के लिए वो ट्रेड होल्ड करते हो तो उसे आप swing trading की कंसिडर कर सकते हो, उसे swing trading का कंसिडर कर सकते हो। लेकिन कुछ सर्टन रूल्स है, उसको आप फॉलो करना होगा आपको। ऐसे भी किसी स्टॉक में उठ के आप swing trading नहीं कर सकते, आपको चार्ट फॉलो करने होंगे या फिर आपको न्यूज़ उस स्टॉक में की देखनी होगी। तो दो मेथड हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहला तो है न्यूज़। किसी स्टॉक में अगर कोई अच्छी न्यूज़ आ रही है या फिर कोई बुरी न्यूज़ आ रही है और आपको एक दिन पहले उस न्यूज़ के बारे में पता चले या फिर दो तीन दिन पहले आपको न्यूज़ के बारे में पता चले कि जिसका ट्रिगर होने वाला है उस स्टॉक के ऊपर, जैसे कि स्टॉक के रिजल्ट्स हो गए या फिर बोनस का इशू डेट आ गया है या फिर बोनस अनाउंस किया है, डिविडेंड अनाउंस किया है, या फिर कोई अच्छी न्यूज़ आ रही है सरकार की तरफ से या मैनेजमेंट की तरफ से, तो ये न्यूज़ आपको swing trading के लिए उस स्टॉक को सिलेक्शन करवा सकती है। आपको पता चलता है कि किसी पर्टिकुलर स्टॉक में अच्छी रिजल्ट अच्छे आने वाले हैं, आप एनालिसिस करते हो, फंडामेंटल एनालिसिस करते हो और देखते हो कि रिजल्ट अच्छे आने वाले हैं या फिर बोनस देने वाली है शेयर कंपनी, तो आप क्या करते हो, उस स्टॉक को बाय करके रखते हो उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम तक। मतलब अगर सात दिन बाद किसी स्टॉक के रिजल्ट है या तीन दिन बाद किसी स्टॉक के रिजल्ट है और तीन दिन पहले या फिर सात दिन पहले आप वो स्टॉक बाय करके रखते हो और रिजल्ट अच्छे आ जाते हैं और आपको रिटर्न अच्छे वहां पे मिल जाते हैं। तो बेसिकली आपको क्या करना होता है, लो रिस्क और हाई Returns के बारे में सोचना होता है। Swing trading में आप क्या करते हो, रिस्क आपकी लो होती है लेकिन आप हाई Returns के बारे में सोचते हो। न्यूज़ बेस के ऊपर आपको ये चीज़ करनी होती है, स्टॉप लॉस छोटा लगाना है और हाई Returns के बारे में सोचना है। अब Returns कितने यहाँ पे आपको देखने होते हैं, दस से लेके पंद्रह परसेंट तक के Returns आपको swing trading में मिल सकते हैं। ये पाँच से पंद्रह भी हो सकते हैं, स्टॉक की वोलेटिलिटी के ऊपर ये सारी चीज़ें डिपेंड होती है। तो आपको मैक्सिमम दस से पंद्रह परसेंट तक का swing trading में रिटर्न लेना ही चाहिए, क्योंकि उससे ज़्यादा भी मिल सकता है लेकिन उससे कम भी आपको नहीं लेना चाहिए। तो न्यूज़ बेसिस पे इतना तो रिटर्न आ सकता है, कोई अच्छा हाई वोलेटाइल स्टॉक होगा तो पंद्रह बीस परसेंट का रिटर्न भी आपको मिल जाता है। अब जैसे मैंने कहा कि आपको वो स्टॉक डिलीवरी में लेना है, अगर कैश सेगमेंट के स्टॉक है तो आप वो डिलीवरी में ले सकते हो, अगर फ्यूचर का स्टॉक है तो उसे आप फ्यूचर में ले सकते हो, वो भी आप डिलीवरी में ले सकते हो, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट जब एंड होगा तो आपको उसमें से एग्जिट होना पड़ेगा। तो मैक्सिमम एक महीने के लिए आप swing trading की पोजीशन होल्ड कर सकते हो अगर फ्यूचर में आप ट्रेडिंग करते हो तो। दूसरा तरीका होता है चार्ट एनालिसिस करने का। चार्ट के ऊपर आप टेक्निकल पूरा एनालिसिस करते हो, प्राइस एक्शन का एनालिसिस करते हो या फिर किसी इंडिकेटर का एनालिसिस करते हो और उसके साथ swing trading का ट्रेड लेते हो।
अब हम यहाँ पे देखेंगे चार्ट के ऊपर आपको किस तरीके से मार्किंग करनी होती है और उसके साथ ट्रेड इनिशिएट करना होता है। मार्केट कभी भी इस तरीके से नहीं बढ़ता है। जब भी मार्केट में मूव आती है वो कुछ इस तरीके से आती है, या फिर मार्केट गिरने के टाइम पे इस तरीके से मार्केट में मूव आती है। कंटिन्यू मार्केट ऐसे नहीं गिरता है। तो आपको क्या करना है, अगर ट्रेंडिंग मार्केट है, अप ट्रेंड अगर शुरू है, तो आपको बाइंग पोजीशन ही ढूंढनी है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, ये हायर लोज को मार्क करोगे। जो भी स्टॉक आप सिलेक्ट करते हो उसके, उसके, उसमें आपको ये हायर लोज मार्क करने हैं और एक अप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है। उसके साथ साथ ये जो प्राइस गिर रही है नीचे, तो बाय करने की पोजीशन कब ढूंढनी है, ये जो प्राइस गिर रही है उसके लोअर हाइज को आपको मार्क करना है और कुछ इस तरीके का आपको स्ट्रक्चर बना लेना है। तो जब भी प्राइस इसको ब्रेक करेगी ऊपर की तरफ, आपको बाय पोजीशन बनानी होती है। अब बाय साइड में बैठते हो Swing Trading के लिए। अब देखते हैं टाइम फ्रेम। अगर आप फ्यूचर में ट्रेड कर रहे हो या फिर आप डिलीवरी में ले रहे हो तो आपको वन आवर से ज़्यादा का टाइम फ्रेम यहाँ पे यूज़ करना है Swing Trading करने के लिए। एक घंटे के ऊपर की कैंडल स्टिक आपको सिलेक्ट करनी है और उसके ऊपर आपको जो भी प्राइस एक्शन मिलेगी बाय की साइड में या फिर सेल की साइड में, वो आपको ढूंढनी है और उसमें ट्रेड आपका इनिशिएट करना है। लाइव एग्जांपल देखेंगे, ये टाटा स्टील का वन आवर का चार्ट हमने ओपन किया है। स्टॉक अच्छा खासा यहाँ पे रनअप दिखा रहा था, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मुझे ट्रेड लेना होगा या फिर ले लिया होता तो किस तरीके से Swing Trading बन सकता है ये हम देखेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सपोर्ट को ड्रॉ करेंगे हायर लोज को कनेक्ट करके। ये ट्रेंड लाइन हमने यहाँ पे यहाँ से कनेक्ट करना शुरू किया और इस तरीके से हमने ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी। आप देख रहे हो स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट लेके, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। लेकिन आपको क्या करना है, कंफर्म ट्रेड लेना है। सपोर्ट ट्रेंड लाइन के पास भी आप स्विंग ट्रेड बना सकते हो, लेकिन कंफर्मेशन ट्रेड लोगे तो ज़्यादा अच्छे तरीके से रिटर्न आपको मिल जाएंगे। तो दूसरा आपको ट्रेंड लाइन जो ड्रॉ करना है वो लोअर हाइज का करना है। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे एक हाई बना, यहाँ पे एक हाई बना, यहाँ पे एक हाई बना। तो इस लोअर हाइज को कनेक्ट करते हुए हमें एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है और उसके ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट करना है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमने ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ की। ये जो ट्रेंड लाइन यहाँ पे आपने ड्रॉ की है ये ऊपर की साइड में ब्रेक हुई है यहाँ पे।
उसके बाद स्टॉक ऊपर गया और फिर नीचे आया है, लेकिन ट्रेंड लाइन इसने ब्रेक नहीं की है। आपको यहाँ पे दो सपोर्ट मिल जाते हैं, तो थोड़ा सा लंबा सपोर्ट लेके आप यहाँ पे ट्रेड करने की कोशिश कर सकते हैं। रिटर्न्स की अगर बात करेंगे तो आपको पहली बार में अगर जो ब्रेकआउट आया है वहाँ पे रिटर्न्स अच्छे नहीं मिले हैं, लेकिन ये जो ट्रेंड लाइन दूसरी बार इसने ब्रेक की है उसके बाद अच्छे खासे रिटर्न देखने के लिए मिल सकते हैं। तो कभी-कभी स्टॉप लॉस भी हिट हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि मार्केट में हर बार ही आपका टारगेट हिट होगा, कभी-कभी स्टॉप लॉस भी हिट होगा, आपको उसकी तैयारी रखनी होती है। लेकिन अगर ये इस तरीके का क्लस्टर ऑफ सपोर्ट आपको दिखाई देता है तो उसके कंफर्मेशन कैंडल के बाद आप अच्छा खासा swing trade के लिए यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे अगर आपने ट्रेड लिया होता तो स्टॉप लॉस आप लगते स्विंग लो के नीचे, जो कि नॉर्मल लोग करते हैं कि स्विंग लो के नीचे आपने स्टॉप लॉस रखना है। तो स्टॉप लॉस तो कहीं भी यहाँ पे हिट नहीं हुआ है, तो ये भी ट्रेड आपका अच्छा खासा बन गया है। अगर आप रिजल्ट देखोगे और रिटर्न देखोगे इसके, तो इन्फो लाइन अगर हम ड्रॉ कर देंगे, मान लो यहीं पे हमने ट्रेड लिया है, तो यहाँ से लेके आपको यहाँ तक रिटर्न मिले हैं, जो कि लगभग लगभग यहाँ पे 34% के निकल के आते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे 34% के रिटर्न मिले हैं ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के बाद। तो न्यूज़ बेस पे तो आपको 10-15% मिल ही जाएंगे, लेकिन अगर आप प्राइस एक्शन का एनालिसिस करोगे, इस तरीके से चार्ट पे एनालाइज करोगे, तो आपको उससे भी ज़्यादा रिटर्न swing trading में मिल सकते हैं। हालांकि यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगा, एक महीने से थोड़ा ज़्यादा लगा, लेकिन आप कैश में भी इस स्टॉक को लेके बैठते हो तो भी आपको अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पे देखने के लिए मिल सकते हैं। Short पोजीशन अगर आपको बनानी है तो आपको सेम तरीका लेना है, ट्रेंड लाइन आपको ड्रॉ करनी है और ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के बाद, जैसे कि ये यहाँ पे इस तरीके के ट्रेंड लाइन बन रही है, तो जो भी ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करेगा स्टॉक, तो आपको शॉर्ट की पोजीशन इनिशिएट करनी होती है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इसने प्रीवियसली ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया था और जब भी ये ट्रेंड लाइन ब्रेक कर दी, स्टॉक में मूवमेंट नीचे की तरफ शुरू हो गई। तो ट्रेंड लाइन की मदद से आप swing trading में अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो और आपका जो, जो भी ट्रेड होगा बाय के साइड का या फिर सेल के साइड का, आप इनिशिएट कर सकते हो। इसके अगर हम रिटर्न देखेंगे, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के बाद रिटर्न कितने मिले हैं, तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर यहीं पे हमने ट्रेड इनिशिएट किया होता तो लगभग 13 टू 14% के रिटर्न हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं। यहीं तक भी हम कंसिडर कर देते हैं तो भी हमें लगभग 14% के रिटर्न swing trading के लिए मिल रहे हैं और ये अच्छे रिटर्न है अगर आपको 10% से ज़्यादा रिटर्न swing trading में मिल जाते हैं। सिर्फ आपको थोड़ा सा यहाँ पे रूल और डिसिप्लिन फॉलो करना होता है, प्राइस एक्शन को परफेक्ट तरीके से आपको देखना होता है। हमेशा swing trading करते वक्त buy at support level and sell near resistance level, ये आपको ध्यान में रखना है। बाय नियर सपोर्ट लेवल और सेल नियर रेजिस्टेंस लेवल, ये चीज आपको करनी है तो ही आपका swing trading का जो ट्रेड आपने इनिशिएट किया है वो आपको अच्छे खासे प्रॉफिट में बंद हो जाएगा या फिर अच्छा खासा प्रॉफिट आपको दे देगा। तो ये था दोस्तों swing trading का तरीका, किस तरीके से आपको न्यूज़ बेस और चार्ट एनालिसिस के साथ swing trading करनी होती है, इसके बारे में डिटेल जानकारी आज आप, हमने आपको दी। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।